नमस्कार, मैं हूं वैभव नाथ शर्मा और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel Astro Vastu Remedies. दोस्तों, टोटकों और उपायों के क्रम में आज मैं आपके लिए लेके आया हूं तेल के टोटके। ये तेल के टोटके बहुत शक्तिशाली हैं, बहुत पावरफुल उपाय हैं किसी भी व्यक्ति की दरिद्रता को, दुख को, कष्ट को, दीनता को दूर करने के लिए। आइए जानते हैं क्या है ये उपाय और कैसे ये आपको मालामाल करेंगे, कैसे ये आपको लाभ पहुंचाएंगे। तेल कई प्रकार के होते हैं, सरसों के तेल, मूंगफली के तेल, सूर्यमुखी के तेल, नारियल के तेल, जैतून का तेल, पाम ऑयल, सोया ऑयल, बहुत तरीके के तेल होते हैं। अक्सर खाद्य पदार्थ को तलने या सब्जी बनाने में इनका प्रयोग किया जाता है। नीम, अरंडी, चमेली, तिल, अलसी, कपूर, राई, आंवला आदि के तेल हमारी सेहत के लिए आयुर्वेदिक नुस्खों के तौर पर ये नुस्खे इस्तेमाल किए जाते हैं। आज मैं आपको तेल के कुछ ऐसे उपाय बताने जा रहा हूं जो उपाय आपके जीवन में आ रहे कठिनाइयों से आपको मुक्ति दिलाएंगे। तेल का पहला टोटका है चमेली के तेल का टोटका। हनुमान जी को हर मंगलवार या शनिवार को सिंदूर और चमेली के तेल का चोला आपको समर्पित करना चाहिए। नियमित रूप से हनुमान जी को धूप अगरबत्ती लगा करके उनकी आरती करनी चाहिए, हार फूल समर्पित करना चाहिए। हनुमान जी को चमेली के तेल का दीपक नहीं लगाया जाता है, बल्कि तेल उनके शरीर पर लगाया जाता है। ऐसा करने से सभी तरह की मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती हैं। तेल का दूसरा टोटका है सरसों के तेल का टोटका। एक कटोरी में सरसों का तेल लेकर के उसमें अपनी छाया देख करके शनिवार के दिन शाम को शनि देवता के मंदिर में रखाएं। इसके अलावा आप अलग से शनिदेव को भी तेल चढ़ा सकते हैं। इस उपाय से आपके ऊपर शनिदेव की कृपा सदैव बनी रहती है। साढ़े साती, ढैया या अशुभ शनि की महादशा अंतर्दशा हो, उससे जातक को मुक्ति मिलती है। पीपल के पेड़ के नीचे सरसों का तेल लगा करके, सरसों के तेल का दीपक लगा करके इकतालीस दिन तक प्रज्वलित करने से मनोकामनाओं की प्राप्ति जातक को होती है, मनोवांछित फल की प्राप्ति हो जाती है। तीसरा उपाय है तिल के तेल का उपाय। तिल के तेल का दीपक इकतालीस दिन तक लगातार पीपल के नीचे प्रज्वलित करने से असाध्य रोगों में अभूतपूर्व लाभ जातक को मिलता है, रोगी स्वस्थ हो जाता है। भिन्न भिन्न साधनाओं और सिद्धियों को प्राप्त करने के लिए भी पीपल के नीचे दीपक प्रज्वलित किए जाने का विधान शास्त्रों में बताया गया है। दीपक जो है तिल के तेल का आप जला सकते हैं रोग मुक्ति के लिए। तेल का चौथा टोटका जो है वो बहुत ही ध्यान से सुनिएगा। शारीरिक कष्ट को, रोग व्याधि को दूर करने के लिए ये उपाय भी किया जाता है। शनिवार को सवा किलो आलू और बैंगन की सब्जी सरसों के तेल में तड़क करके आपको बनाना चाहिए। उतनी ही पूड़ियां सरसों के तेल में बना करके नेत्रहीन लोगों को, अपंग लोगों को, यानी अंधे, लंगड़े, गरीब लोगों के बीच में इस भोजन का आपको वितरण करना चाहिए। इसके साथ थोड़ा सा चटपटा अचार भी हो सरसों के तेल में बना हुआ, और कोई एक बढ़िया सा मीठा हो, गुलाब जामुन हो, रसगुल्ला, कोई भी एक मिठाई आप अपने पसंद से रख सकते हैं। ऐसा लगातार तीन शनिवार करेंगे तो शारीरिक रोग कष्ट से जातक को मुक्ति मिल जाती है और आर्थिक परेशानियां जो आपके जीवन में है उसमें भी आपको काफी हद तक इससे लाभ मिलता है। तेल का पांचवां टोटका है दुर्भाग्य से पीछा छुड़ाने के लिए। सरसों के तेल में सिके हुए गेहूं के आटे और पुराने गुड़ से तैयार सात पुए, सात मदार यानी आक के फूल, सिंदूर, आटे से तैयार सरसों के तेल का दीपक पत्तल या अरंडी के पत्ते पर रख करके शनिवार की रात में किसी चौराहे पर रख करके आए और वहां खड़े होकर के जब आप रखें तो प्रार्थना भी करें, कहें हे मेरे दुर्भाग्य, तुझे मैं आज यहीं छोड़े जा रहा हूं, कृपया करके मेरा पीछा ना करना। सामने जब आप सामान रख करके चलने लग जाएं तो फिर पीछे मुड़ करके ना देखें। इस उपाय को करते ही कैसा भी दुर्भाग्य होगा, कैसा भी दारिद्र्य होगा, वह वहीं छूट जाएगा और सौभाग्य उस दिन से आपको प्राप्त होने लग जाएगा। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि शास्त्र से जुड़ी हुई बातें, ज्ञान की बातें जो आपको हमारे यूट्यूब चैनल से प्राप्त होती हैं वह निश्चित ही पसंद आती होंगी। आप सभी से बार बार आग्रह है कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो इनको लाइक और शेयर जरूर करें, और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज इसे सब्सक्राइब करिए। इसी शुभकामना के साथ कि आपका दिन शुभ हो, मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा YouTube channel Astro Vastu Remedies. जय महाकाल, हर हर महादेव।